Welcome dear students and learners. आज जिस विषय पे या टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वह है 2050 में भारत दुनिया की एक नई महाशक्ति होगा। India the next world super power at 2050। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, वह जो साक्ष्य हैं उसके माध्यमों से मैं आपको समझाना चाहूँगा। यह एक पेपर रेफरेंस है 15 अगस्त 2019 जो दैनिक भास्कर रायपुर में पब्लिश हुआ था, जिसमें एक टाइटल बनाया गया था, भारत क्या दुनिया की उम्मीद है। तो जी हाँ, भारत दुनिया की उम्मीद है और 2050 तक हम एक बड़ी महाशक्ति बनने वाले हैं, यह सिद्ध है। ऐसा क्यों कहा जा रहा है, तो ऐसा उन बिंदुओं को ध्यान में रख के हम आपको कह रहे हैं जिसमें तीन कैटेगरीज में या तीन पैमानों पे भारत को आंका गया है, जिसमें प्रथम है Gdp या सकल घरेलू उत्पाद, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। दूसरा है प्रति व्यक्ति आय, पर कैपिटा इनकम, और तीसरा है गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले लोग। तो इसमें तुलना की गई है कि 1947 में भारत कहाँ पर था, आज 2021 में भारत कहाँ पर है और भविष्य में 2050 में भारत किस स्थिति में होगा। तो चलिए समझते हैं। तो Gdp की जब हम बात करते हैं, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो सन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत का जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट था वो था 2.70 लाख करोड़। आज की स्थिति में जब हम बात करते हैं तो जो हमारा ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है वो है एक सौ पैंतीस दशमलव एक तीन लाख करोड़ रुपए, जो बढ़कर 2050 तक 3119 लाख करोड़ होगा। उसी तरह प्रति व्यक्ति आय की जब हम बात करते हैं तो प्रति व्यक्ति आय जो आज के समय में टू, उन्नीस सौ सैंतालीस में two four nine point six था, मतलब ढाई सौ रुपये लगभग था, वह आज के समय में एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपये सालाना है। और जो भविष्य में 2050 में अड़तीस लाख उन, उनहत्तर, अड़तीस दशमलव छः नौ लाख रुपए सालाना आय प्रति व्यक्ति होगी, ऐसा अनुमान है। और साथ ही साथ जो गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों की संख्या है वो आ उन्नीस सौ सैंतालीस में सत्तर प्रतिशत थी और आज वर्तमान में 2021 में 22 प्रतिशत है और 2050 में ऐसा अनुमान है कि वह केवल चार प्रतिशत आबादी ही हमारी गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करेगी। यह जो आंकड़े प्रस्तुत किए हैं, व्हाइट हाउस कूपर्स एक एजेंसी है उसके द्वारा बताए गए हैं, जिसमें बताया गया है कि जो 75 वर्षों में हमने जो विकास या वृद्धि की गई की है, उसी के अनुसार अगले 30 सालों में हम जो वृद्धि करने वाले हैं उसमें जो हमारी एक सौ उनचास करोड़ जनसंख्या जो वर्तमान है 2050 तक बढ़कर वो एक करोड़ होगी। उसके बावजूद भी हमारी जो गरीबी रेखा के नीचे जीवन व्यापन करने वाली आबादी है वो घटकर लगभग चार प्रतिशत आबादी ही जी गरीबी रेखा के नीचे जीवन व्यापन करेगी। इसी के साथ साथ यह भी बताया गया है कि धन के मामले में जो भारत है एक महाशक्ति बन जाएगा 2050 तक, और 2050 तक वह अमेरिका को छोड़कर, पीछे छोड़कर भारत दूसरी बड़ी महाशक्ति होगा 2050 तक, जबकि 2028 में अमेरिका को पीछे छोड़कर चीन दूसरी बड़ी महाशक्ति बन सकता है, ऐसा अनुमान है। इसी तरह जब हम बात करते हैं तो पिछले 20 वर्षों में भारत में क्या बदलाव हुए हैं, तो 19 प्रतिशत सालाना की बढ़ोतरी देखी गई है। जो 1990 में भारत की Gdp में कुल व्यापार का प्रतिशत 13 प्रतिशत था, आज के समय में वह 40 प्रतिशत Gdp का अनुपात पहुँच चुका है व्यापार में। बल की जब हम बात करें कि हमारे पास हमारी शक्ति क्या है, हमारा बल क्या है, तो वह है हमारी वर्किंग आबादी। 2025 तक अगर बात की जाए तो हर पांचवा शख्स जो कार्य करता है वह भारतीय होगा, ऐसा अनुमान है। भारत में जो वर्किंग वर्क करने वाले लोगों की जो आबादी है उसमें 15 से उनसठ साल की वर्किंग एज की हिस्सेदारी जो है वो लगभग 62 परसेंट बासठ प्रतिशत की है। और हमारी जो औसत आयु है भारत की वो है लगभग 27, जबकि अमेरिका की 40, यूरोप में 46, जापान में सैंतालीस और 2025 में जैसा अनुमान लगाया है कि हर पांचवा शख्स जो कार्य करता है वह भारतीय होगा। चीन की अगर आप बात करें कि 2050 तक चीन में बच्चों और बुजुर्गों की जो आबादी का प्रतिशत है वह लगभग 70 प्रतिशत होगा, जो अभी 35 प्रतिशत है। परंतु भारत में जो बच्चों और बुजुर्गों की आबादी 50 प्रतिशत से कुछ कम होगी, जो आज वर्तमान में 50 प्रतिशत के करीब है। तो इस तरह भी वर्क के मामले में, आबादी के मामले में जो कार्य करती है उसमें भी हम एक महाशक्ति के रूप में उभरेंगे। साथ ही साथ भविष्य में जो उद्योगों के लिए जो परिस्थितियाँ हैं वो भारत के लिए सबसे अहम है और ऑस्ट्रेलिया ने भी माना है कि अगले 20 साल भारत एक बहुत अच्छा स्थान है जहाँ निवेश विदेशी विदेश करना चाहेगा या विदेशी दूसरे देश करना चाहेंगे। और हमारे भारत सरकार की ओर से ऐसे कई 40 करोड़ युवाओं के लिए कौशल विकास के कार्यक्रम चलाए गए हैं, जिससे चौवन प्रतिशत कामगारों को एक महीने से लेकर साल भर तक की ट्रेनिंग दी जा रही है। इस तरह भारत वैश्विक निवेशकों के लिए आकर्षण का केंद्र बना हुआ है और ऑस्ट्रेलिया का जो निर्यात था 2017 में, जो लगभग 14.9 अरब डॉलर का था, वो आज बढ़कर लगभग 45 अरब डॉलर पहुंच गया है। और इसी तरह जो ऑस्ट्रेलिया के उद्योगपति संगठन थे, उन्होंने ही कहा है कि अगले 20 वर्षों तक भारत निवेश के लिए एक बहुत ही अच्छा स्थान है। तो इस तरह कल, बल एवं धन के मामले में हम कह सकते हैं कि भारत 2050 तक एक नई महाशक्ति बन के उभरेगा और विश्व गुरु बनने की राह पर होगा। तो यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।